उम्मीद है आप सब मुझे सुन पा रहे होंगे। ये एक छोटी सी पेशकश Friday Fables के मन से। मैं Friday Fables की जो आज कहानी आप सबके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूँ, उसके दो हिस्से हैं। सबसे पहले मैं आपसे बताना चाहूँगा कि Friday Fables की शुरुआत कैसे हुई। Friday Fables का जो सफ़र है, उस सफ़रनामा में आपके साथ कुछ बांटना चाहूँगा और उसके बाद मेरे पास जो आज आपके लिए कहानी है, मैं वो आपसे साझी करनी चाहूँगा। तो सबसे पहले मैं आशा करता हूँ कि आप सब लोग जहाँ पे अपने घरों में बैठे हैं, सकुशल होंगे, आपका स्वास्थ्य ठीक होगा और आप इस कहानी का मज़ा ले सकेंगे। तो Friday Fables की शुरुआत एक सोच की तरह से थी, एक सोच जो कि हमारे कॉलेज में बहुत देर से थी कि हमें स्टोरी टेलिंग की जो आर्ट है उसको पहचानना है, उसको ढूंढना है, उसकी शुरुआत करनी है। तो जब इसी आइडिया के साथ हम लाइब्रेरी के मैडम प्रीति, डॉक्टर प्रीति से बात हुई और कुछ लाइक माइंडेड और टीचर्स हमारे साथ जुड़े और सबसे ज़्यादा बच्चों का प्रोत्साहन रहा जहाँ से हमने शुरुआत करी Friday Fables की। सो Friday Fables हर फ्राइडे को होने वाला एक ऐसा मंच जिसमें कि हम भारतीय जितने भी लेखक हैं वो कहीं भी पैदा हुए हो सकते हैं भारत में, चाहे पंजाब से मंटो या Amrita Pritam या बंगाल के टैगोर साहब या मुंशी प्रेमचंद, कहीं के कोई भी राइटर्स, लेकिन भारतीय लेखक जो हैं उन सभी लेखकों को यहाँ पर इसके बारे में चर्चा की जाती है। उनके जो छोटी कहानियाँ हैं, लघु कथाएँ हैं, शॉर्ट स्टोरीज़ हैं, वो उनको बताई जाती हैं, उनको पढ़ाई जाती हैं, सुनाई जाती है। एक छोटा सा मंच है, एक छोटी सी हमारी टोली है, जैसे नीलेश मिश्र से कहते हैं टोली। उसमें सभी लोग अपनी कहानी लिखते भी हैं, कहानी सुनाते भी हैं। हमने इसका छोटा सा एक जो मंच बनाया वो इस तरह से बनाया कि सबसे पहले एक कहानी सुनाई जाती है जो कि किसी प्रसिद्ध लेखक की हो, और उसके बाद जो हमारे बच्चे हैं कॉलेज के या हमारे टीचर्स हैं, अगर उन्होंने कोई कहानी लिखी हो तो वो उनके सामने प्रस्तुत की जाती है। ये लगभग तीन महीने से हम कर रहे हैं और लॉकडाउन के दिनों में जिस तरह का हम सबको मालूम है, इस लॉकडाउन के दिनों में हम हमारी कोशिश थी कि वर्चुअल प्लेटफॉर्म के थ्रू अब आप तक पहुँचें, क्योंकि हमारे बहुत सारे बच्चे हैं जो कि बहुत ही प्रतिभावान हैं और बहुत अच्छा लिखते हैं। उनकी कहानियाँ, उनकी लिखी हुई कहानी और जो लघु कहानियाँ, शॉर्ट स्टोरीज़ हैं, वो भी आपके पास पहुंचाई जाएगी इसके माध्यम से। तो इससे पहले हम टैगोर, मंटो को हम बांट आपस में शेयर कर चुके हैं, उनके बारे में सुना चुके हैं। तो आज हम Amrita Pritam जी की एक कहानी आप लोगों के सामने रखना चाह रहे हैं। पेज की शुरुआत कल शाम को ही हुई है, कल रात को हुई है, लगभग दस बजे के करीब। तो आ, कम हो लोग, ज़्यादा हो, फ़र्क ही नहीं पड़ता। बात यह है कि जो हमारी सोच है, जो हमारी कोशिश है, हम उसको आगे बढ़ा रहे हैं, आप लोगों तक पहुंचा रहे हैं। सो इस सोच को लेके आज की कहानी मैं Amrita Pritam की आपके साथ ज़ाहिर करना चाहता हूँ। Amrita Pritam हमारे देश की एक वो सम्मानित लेखिका जिनका जन्म पाकिस्तान गुजरांवाला में 1919 में हुआ था। और ये पहली ऐसी पंजाबी लेखिका थी जिन्होंने, जिनको जो सारे प्रसिद्ध जो हमारे सम्मान है वो उनको मिले थे। इसके अलावा इन लेखिका को पद्मश्री 1969 में, पद्म विभूषण 2004 में और साहित्य अकेडमी अवार्ड 1956 में, ये सभी अवार्ड्स जो हैं इनको मिले। और कई इनके जो मशहूर काम हैं वो जिसमें एक पिंजर है जिसके ऊपर मूवी भी बनी है, अगर आप लोगों ने देखी, बहुत चर्चित एक फ़िल्म है पिंजर। और उसके अलावा एक आज आखा वारिस शाह नूं, ये इस है। मैं इनकी एक कहानी कहानी लिखने का जो तरीका है Amrita Pritam जी का, वो बहुत सरल है, बहुत बहुत दिल के करीब आ, लिखते हैं कहानी। बहुत आपको ऐसे लगेगा कि जैसे बिल्कुल पास में ही चलने वाली किसी कहानी का इसमें जिक्र कर दिया हो। Amrita Pritam की कहानियाँ विमेन सेंट्रिक है, महिलाओं को केंद्र में रख के की गई हैं और वो जो महिलाएँ हैं वो हर तबके से आती हैं। Amrita Pritam की कहानियों के बीच में कहीं आपको एक एक बहुत रईस औरत भी नज़र आएगी और कहीं पे एक परेशान होती हुई एक सिंपल साधारण औरत जो कि शायद आपके घर में, आपके घर के बाहर या आसपास चलती हुई माहौल में आपको मिल जाए। तो विमेन सेंट्रिक कहानी लिखते हैं। दूसरा, पार्टीशन के ऊपर इन्होंने लिखा है और कुछ हिस्सों में इन्होंने ड्रीम्स के बारे में भी लिखा है। आज कहानी मैं आपके साथ जो शेयर करने जा रहा हूँ वो कहानी है मुरकी उर्फ बुलाकी। मुरकी और बुलाकी क्या है ये आपको कहानी के बीच में पता लगेगा। ये कहानी बहुत सिंपल, सरल, ऐसे लगेगा कि आसपास चलती हुई कहानी है। Chandigarh में, Chandigarh के आसपास के गांव के बीच में बहुत काम किया है, बहुत देर रहे हैं Amrita Pritam जी। मैंने उनकी कहानियों में अक्सर कौशल्या रिवर, कौशल्या नदी के बारे में पढ़ा, जो कि हम अगर शिमला की तरफ जाते हैं तो अब तो उस नदी जैसा कुछ नहीं रहा है, पर उसका जिक्र आता है। तो ये कहानी मैं आप सबके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूँ, मुरकी उर्फ बुलाकी। और मैं पहले ही आप लोगों से माफ़ी मांग लेता हूँ कि मैं कोई आ, लैंग्वेज का टीचर नहीं हूँ, मैं सिर्फ लैंग्वेज का स्टूडेंट हूँ। भाषाएं, कुछ छः भाषाएं जानता हूँ, पढ़ता हूँ, समझने की कोशिश करता हूँ। तो अगर कहीं कुछ कमी या गलती रह जाए तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। तो आप सबके सामने कहानी मुरकी उर्फ बुलाकी। इस कहानी के बीच में हमने इस कहानी को हिंदी में पढ़ रहे हैं क्योंकि पंजाबी बहुत सारे लोगों को यहाँ पे समझ नहीं आएगी, तो इसलिए हमने हिंदी माध्यम को इसमें चुना है। मुरकी उर्फ बुलाकी। कुमार जब सुबह कॉलेज गया था, कुमार की माँ राजवंती मुरकी की कोठरी में बीमार मुरकी के सिरहाने बैठी हुई थी। वैसे तो पिछले हफ्ते से जब से मुरकी बीमार पड़ी थी, राजवंती अपने हाथ से उसे दवाई दे रही थी, पर आज उसकी हालत बहुत ख़राब थी। डॉक्टर ने कल ही एक तरह से सिर हिला दिया था। वह पिछली रात से मुरकी के पास से हिली तक नहीं थी। कुमार जब कॉलेज से वापस आया तो उसने माँ से बहुत कहा कि यदि तुम्हें और किसी पर विश्वास नहीं है तो मुझ पर भरोसा रखो और दो घड़ी आराम कर लो, मैं मुरकी के पास बैठूंगा। राजवंती ने कुमार को इनकार नहीं किया और वो कोठरी से बाहर चली गई। लगभग एक ही घंटा बीता था कि वो फिर उठ के आकर मुरकी के पास बैठ गई। नहीं थी। राजवंती एक दो बार राजवंती ने उसे हिलाया, कोई बात तो कर मुरकिए, ए देख कुमार आ गए, ओ बुलाकिए उठ जा। पर मुरकी उर्फ बुलाकी ना देखने की हालत में थी और ना सुनने की हालत में थी। फिर उसकी सांस उखड़ने लगी। कई बार राजवंती की आंखें भरी, पर उसने चुपचाप अपने दुपट्टे के कोने से पोंछ ली। वह डरती थी कि कहीं उसके रोने की आवाज़ मुरकी के कानों में ना पड़ जाए। और फिर घड़ी भर बाद राजवंती जोर जोर से रोने लगी। अब मुरकी के कानों में कोई आवाज़ नहीं पड़ सकती थी। बीबी, आप आराम कर लो, आपने मुरकी की जितनी सेवा करनी थी कर ली। आजकल तो कोई अपने सगों की भी इतनी सेवा नहीं करता। हम इसे अपने आप नहला धुला देंगे। गली मोहल्ले की दो तीन औरतों ने आकर राजवंती से कहा। ये औरतें लोगों के घर बर्तन मांजने का काम करती थी। राजवंती ने उन औरतों को कहीं और काम दे दिए और खुद मुरकी को अपने हाथों से नहलाने लगी। मुरकी के शरीर पर पड़े हुए कपड़े उतारते हुए राजवंती ने जब उसकी कमर में पहनी हुई सलवार के नेफे में हाथ लगाया तो वहां पे उसको कुछ चुभा। एक चाबी मुरकी के नेफे में खुसी हुई थी। कई दिनों से मुरकी बीमार थी, कभी उसके कपड़े नहीं बदले गए थे, इसलिए नेफे में खोसी हुई उसकी चाबी नहीं निकली थी। वह चाबी उसके मांस से चिपक गई थी। राजवंती ने जब चाबी को खींचकर परे हटाया, देखा मांस का एक जख्म सा हो गया और पूरा पूरी चाबी जितना ही एक जख्म। राजवंती की चीख निकल गई।
मुरकी को जब शमशान ले जाकर जलाकर वापस आए तो कुमार ने अपनी माँ को पलंग पर ही लेटाया और ज़बरदस्ती चाय का घूंट पिलाने लगा। आज मेरे गले से कुछ नहीं उतरना, आज मेरे गले से कुछ नहीं उतरना कुमार। माँ, सिर्फ तुम्हें ही मुरकी से प्यार था क्या? मैं भी तो उसी ने ही बड़ा किया था। बचपन से मुझे वो ही खिलाती थी, मेरे लिए सब कुछ पकाती थी और बनाती रही। केवल ये बात नहीं है कुमार, सिर्फ यही बात नहीं है कुमार। हमारे से जो कुछ होता था हमने किया माँ, अच्छे से अच्छा डॉक्टर बुलाया, पर, और उसकी बात बीच में ही काट कर राजवंती बोली, पर औरत की तू जून काटनी बड़ी मुश्किल है कुमार। मैं मुर्की को नहीं रोती, मैं औरत की जून को रोती हूँ। जा, तू जाकर सो जा। कुमार ने कुछ नहीं कहा और माँ के पलंग पर ही बैठा रहा और धीरे धीरे से माँ के सिर को दबाता रहा और माँ के साथ ही लेट गया। आज मैं तुम्हारे साथ ही सोऊंगा। हाँ, देखती हूँ छोटा ही रहेगा। माँ ने प्यार से कुमार के गाल पर धीरे से थप्पड़ मारा और फिर मन ही मन उसकी बातों उमड़ पड़ी। ऐसे छोटा ही होता था तू, जब मुर्की की चारपाई पर लेटकर जिद पकड़ लेता था, मैं तेरे साथ ही सोऊंगा बोलकर। कुमार ने लाड से अपना सिर माँ के साथ सटा लिया। मैं बत्तीस तैतीस सालों की थी जब तू पैदा हुआ। मैं तो सोचा करती थी कि क्या पता इस दुनिया में, इस दुनिया से बेऔलाद ही चली जाऊंगी। अपने आंचल में दोनों हाथ जोड़कर मैं रब से तुझे मांगा करती थी। ये जो, ये औरत की जून का किसी को नहीं पता। अगर मर्द ना मिले तो जून खराब, अगर झोली में बच्चा ना खेले तो भी जून खराब, और तू पैदा हुआ तो मेरी जून सुधर गई। पर मुर्की बेचारी, उसके मर्द उसे छोड़कर चला गया तो उसकी जून बिगड़ गई। माँ, मुर्की का ब्याह कब हुआ था? मैंने तो कभी उसके मर्द को नहीं देखा। लेटा हुआ कुमार चौंक कर बैठ गया और कहने लगा, मैं तो जब से पैदा हुआ हूँ मुर्की को यहीं देखा है, अपने इस पिछली कोठरी में। कराया था, कराया था उस अभागी ने ब्याह। तू छोटा था, चार साल का या पाँच साल का रहा होगा। और वो ससुराल गई थी? ससुराल में कोई नहीं था, ना कोई पैदा होने वाला और ना सहेजने वाला। माँ, माँ तुम मुझे पूरी बात बताओ। इसका बाप हमारे घर पे यहाँ पुराना नौकर हुआ करता था। तो जब पैदा हुआ था उसने मेरे से बड़ी मिन्नतें करी कि गांव में उसकी औरत मर गई है और उसकी बेटी यहाँ पे चाचियों के पास अकेली रहती है। यदि मैं मान जाऊं तो वह अपनी बेटी को यहाँ ले आएगा, वो तुझे खिला भी दिया करेगी, साफ कर दिया करेगी और बदले में वह सिर्फ रोटी खा लिया करेगी। फिर माँ, मैंने बल्कि शुक्र किया, मैंने बल्कि शुक्र किया कि मेरे हाथ को हाथ का सहारा मिल जाएगा। वह लड़की को गांव से ले आया और वह उस समय मुश्किल से दस सारा, दस बारह वर्ष की रही होगी। बड़ी मासूम, बिना माँ की बच्ची। मुझे बहुत अच्छी लगी। जब आई थी तो एक काली सलवार पहनी हुई थी और गले में एक हरे रंग का कुर्ता। शरीर से दुबली पतली सी, रंग बड़ा चिट्टा और नैन नक्श भी सुंदर। कानों में उसने चांदी की मुर्कियां पहनी हुई थी और नाक में छोटा सा सोने का एक बुलाक। फिर फिर क्या हुआ माँ? कुमार ने बड़ी उत्सुकता से पूछा। तुझे तो वह अपने हाथों से खिलाती थी। हाथों से भी क्यों, बल्कि अपनी जान से खिलाती थी। तू भी कहाँ उसके बिना रहता था। कभी मुर्क, कभी छलांग मार तो मैं पकड़ लेता तो कभी कभी उछल कर उसके बुलाक को पकड़ता रहता था। मैं भी इसीलिए उसको कभी प्यार से मुरकी बुलाती थी और कभी बुलाकी। माँ, ये मुरकी और बुलाकी नाम तुमने रखे थे? हाँ हाँ, मैंने ही रखे थे, पर ना जाने किस समय रखे थे। क्यों क्यों रखे थे? जब वह बड़ी हो गई, सोलह साल सत, सोलह सत्रह साल की, अभागी पर खूब रंग के बीच जीभ दबाकर ये देखती होती थी कि रे मुर्किए किसके कानों में पड़ेगी, ये नाक के लौंग की तरह चमकेगी। कुमार मुस्कुराया। बड़े सुंदर पहाड़ी गीत गाया करती थी अभागी। उड़ते पंछी भी रुक जाया करते थे। फिर माँ, फिर क्या, उसके बाप ने अपने गांव में ही इसका रिश्ता कर दिया। इनमें बेटी के रुपए लेते हैं। लड़का अच्छा था क्या माँ? काहे का अच्छा होना, दुहाजू था। दुहाजू क्या होता है माँ? आ, जिसकी बीवी मर गई होती है। अच्छा, तो फिर तो उससे उम्र में भी बड़ा होगा ना माँ? बड़ा भी था और साथ ही उसमें अवगुण भी थे। आंखों में भी कुछ नुक्स थे और पूरा पता नहीं क्या क्या। पर पैसे वाला था, तो उसने बहुत सारे पैसे देकर इसे मना लिया था, इसके बाप को मना लिया था। फिर फिर बाप ने बात पक्की करी और रातों रात ये एक शहरी लड़के के साथ भाग गई। वो कौन था माँ? मैंने तो देखा नहीं, पर खुद ही बताती थी कि वो बड़ा सुंदर लड़का था। हमारे ही शहर से होगा माँ? हाँ हाँ, हमारे ही शहर में, हमारी ही बस्ती में, वो जो बड़े बाजार में जो होटल है ना, वहाँ पर केक बनाता था। फिर माँ, छः छः पाँच छः महीने उसके साथ किसी शहर में रही। अभागी ने अपना घर बनाया। जो कुछ पास में पैसे थे वे सब लगा दिए। मोटे मोटे चांदी के कड़े, गले में जो चांदी की जंजीर थी, और तेरे जन्मदिन पर जो मैंने उसको एक सोने की अंगूठी और अगले पर जो बालियां दी थी, वह सब बेच बाच कर उसने सामान खरीद लिया।
और फिर और फिर कुछ नहीं। और कोई औरत उसके मर्द की नज़र में चढ़ गई और वह उसे किसी गाँव के दशहरे का मेला दिखाने ले गया। रात को सराय में सोई हुई थी कि दुपट्टे से घर की भी खोलकर वो वहाँ से सराय में ही उसे छोड़कर चला गया। कुमार ने अचानक से गुस्से में पूछा कि इसने फिर उसे ढूंढा नहीं? कमाल की औरत थी। बोलती आ, कमाल की औरत थी। कहती मन के सौदे में जब मन ही मुकर जाए तो फिर शरीर का क्या ढूंढना। माँ ये तो बहुत कमाल की औरत थी। एक बात इसने अच्छी करी कि किसी दयालु आदमी से रास्ते का किराया लेकर और हमारे घर आ गई। नहीं तो जाने कहाँ भटकती रहती। यहाँ हमारे घर आ गई। हाँ हाँ कुमार, हमारा घर। हमारा घर क्यों? अपने घर, अपनी इस कोठरी में। मैं जिस दिन से ये कोठरी, मैं जिस दिन से इसे ये कोठरी दी थी, इससे ये वादा किया था कि मैं अपने जीते जी इसे कभी भी काम से नहीं निकालूँगी और ना ही कुमार बड़े होकर तुझे इस कोठरी से बाहर निकालेगा। कुमार का मन भर आया, पर वह मर्द था और उसने अपने आँखों में पानी को आँखों में ही रखा। राजवंती राजवंती की आँखें छलक पड़ी। मैंने तुझे कहा था ना कि औरत की जून पता नहीं कैसी होती है। ये जब आई तब इसका मुँह किसी खोए हुए मेमने जैसा था। जब किसी औरत के पास रहने को घर ना हो, माँ आप बहुत अच्छी हो। यदि आपकी जगह कोई और औरत होती, मैंने कोई एहसान नहीं किया था इसके ऊपर कुमार। इसके काम का मोल चुकाया था। इसके रूप को देखकर जो मैं इसे हमेशा कहा करती थी ना कि मुर्किए किसके कानों में पड़ेगी। जब मुर्की वापस आई तो मुझे कहने लगी, माँ मुझे किसी ने कानों में पहना ज़रूर था, पर फिर उसके कान फट गए। क्या पता मेरा बोझ ही बहुत ज़्यादा हो। राजवंती फिर रो पड़ी। कुमार की आँखों में भी भर आई। शायद मर्द जात की कोई लाज रखने के लिए वो भी अब रो पड़ा था। माँ तभी तभी मेरी सालगिरह पर तूने मेरे से वादा लिया था कि मुर्की को मैं उसके जीते जी इस कोठरी से नहीं निकालूँगा। हाँ कुमार, तभी मैंने तेरे से वचन लिया था, तेरे से वादा लिया था कि मर्द ने जब उसके घर की चाबी उसके पल्लू से खोल ली थी, मैंने इस कोठरी की चाबी उसे पकड़ा कर ये कहा था कि तेरे जीते जी कभी तुझसे इस कमरे की कोई चाबी नहीं लेगा। और कुमार, आज जब मैंने उसे नहलाया तो इस कोठरी की चाबी उसके नेफे में खुसी हुई थी, उसके माँ की हुई थी। उस चाबी उसके शरीर में जख्म कर दिया था, पर उसने जीते जी इस चाबी को अपने मांस से अलग नहीं किया। मुर्की, बुलाकी, एक औरत।
राजवंती ऐसे रोई जैसे उसकी आंखों में मुरकी के आंसू मिले हुए थे। और सिर्फ मुरकी के ही आंसू क्यों, संपूर्ण औरत जात के आंसू। तो ये एक कहानी अमृता प्रीतम जी की, मुरकी उर्फ बुलाकी। सो मेरे जितने भी सुन रहे हैं, हमारा मकसद यही होता है Friday Fables के थ्रू कि हम आप लोगों को प्रोत्साहित करें कि आप लोग इंडियन राइटर्स को पढ़ें, उनकी स्टोरीज़ को पढ़ें, क्योंकि हम ज़्यादा रिलेट करते हैं इन लोगों के साथ। अमृता प्रीतम की कहानियाँ आप अगर घर पे हैं, बुक्स नहीं खरीद सकते, ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। प्रेमचंद जी को पढ़ सकते हैं, टैगोर साहब को पढ़ सकते हैं, मंटो को पढ़ सकते हैं, इस्मत चुगताई को पढ़ सकते हैं, और बहुत सारे राइटर्स हैं। तो हम जल्दी ही फिर दोबारा आएंगे, हमारे कुछ स्टूडेंट्स अपनी कहानी लाएंगे। इन कहानियों के साथ हम घर बैठे अपनी कहानियाँ तलाशते हैं, क्योंकि कहानियाँ हर जगह हैं, कहानी हर वक्त है, सिर्फ हमें उसको पहचानना है। अब कोरोना के समय में, कोरोना के वक्त में जब हम सब अपने आसपास बहुत सारे पेशेंट्स को देखते हैं, किसी का पता चलता है कि अच्छा उनको भी ऐसा हुआ या वो क्वारंटाइन हो गया, तो हम अपने जहन में कुछ कहानियाँ बुनने लगते हैं। वो सच और झूठ के पैमानों से बहुत दूर होती हैं, पर वो कहानी होती है। अगर आपके पास भी कोई ऐसी कहानी है जो आप लिखते हैं, अगर ऐसी कोई कहानी है जो आपने कभी लिखी है लेकिन आप डरते हैं कि मैं कहाँ सुनाऊंगा, आप हमें प्लीज़ इसके ऊपर मैसेज कर दीजिए वो कहानी। क्या पता आपको मौका मिले, क्योंकि Friday Fables एक ऐसा मंच है जिसमें हम कहानी सुनाते हैं और फिर कहानी लिखने वालों की कहानी को भी आपके सामने प्रेजेंट करते हैं। Thank you so much जो भी लोग आज इस मंच पे आए, आ, सभी स्टूडेंट्स के, आ, हमारे लगभग अभी बारह घंटे का वक्त कोई गुजरा होगा जब हमने ये पेज बनाया, और बारह घंटे के दौरान आप सभी लोग आए, कहानी सुनी, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। और हमें इंतज़ार रहेगा आपकी कहानी का, और आप इंतज़ार करिए हमारी अगली कहानी का। Thank you, thank you so much.